श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। देखिए, वरूथिनी एकादशी का व्रत 16 अप्रैल दिन रविवार को मनाया जाएगा। वैशाख माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को वरूथिनी एकादशी का व्रत रखा गया है। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा की जाती है और श्री हरि अपने भक्तों के दुख को दूर करते हैं, पापों से मुक्ति मिलती है और मृत्यु के बाद मोक्ष की भी प्राप्ति होती है। यह व्रत सौभाग्य भी प्रदान करती है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग आपको बताने वाले हैं श्री पंडित प्रदीप जी मिश्रा के द्वारा बताए गए एकादशी को करने वाले कुछ विशेष उपाय, जिसको आपको जरूर करना चाहिए। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा।
ध्यान से समझिएगा, एकादशी के दिन करने वाले तीन उपाय बताने वाले हैं। सबसे पहला उपाय, अगर आपके घर में लग रहा है कि कर्जा की दिक्कत हो रही है, यानी कर्जा मुक्ति और लक्ष्मी प्राप्ति का एक उपाय हम आपको बताने वाले हैं। दूसरा उपाय, अगर आपके घर में लग रहा है कि कमाई हमारे पास अठन्नी हो रही है मगर खर्चा रुपया हो रहा है, यानी कि सौ रुपये कमा रहे हैं दो सौ रुपये खर्च हो रहा है, उसके लिए उपाय। और तीसरा उपाय धन प्राप्ति का उपाय है, जो कि आप ये तीनों उपाय एकादशी के दिन ही कर सकते हैं। ठीक है, तो ध्यान से समझिएगा उपाय आपको किस प्रकार से करना है। चलिए सबसे पहला उपाय हम समझते हैं कर्जा मुक्ति और लक्ष्मी प्राप्ति के लिए किस तरह से करना है। देखिए, आपको बहुत ही सिंपल और आसान सा उपाय है। एक कलश जल लेना है, कोशिश कीजिएगा गंगा जल लेने का। अगर गंगा जल नहीं है तो आप थोड़ा सा गंगा जल मिला लीजिएगा और साफ जल जो आपके घर से यूज़ करते हैं, प्रयोग करते हैं पूजा करने के लिए, उस जल को आप एक कलश में ले लीजिएगा। उसके साथ साथ आपको क्या करना है, सात बेलपत्र उस कलश में डाल दीजिए। उसके बाद जब आप शिव मंदिर यानी शिवालय जा रहे हैं तो महादेव के सामने जो नंदी जी बैठे रहते हैं, उसका जो उठा हुआ चरण होता है, उस चरण पे आपको सारे जल धीरे धीरे समर्पित कर देना है, बेलपत्र नहीं चढ़ाना है। उसके बाद बेलपत्र आप लेके जाइए शिव महादेव के ऊपर यानी शिवलिंग, शिवलिंग के ऊपर आपको एक एक बेलपत्र अपनी कामना करते हुए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए सारे बेलपत्र चढ़ा देना है। आप ऐसा कम से कम एक से दो एकादशी करके देखिए, महादेव की दया से लक्ष्मी की जो भी प्राप्ति है आपके घर में धीरे धीरे होना शुरू हो जाएगा। दूसरा उपाय जो गुरुजी द्वारा बताया गया है एकादशी को करने वाला, अगर आपके घर में खर्चा ज़्यादा हो रहा है या कोई बहुत बीमार पड़ रहे हैं तो ये सब लक्षण जो होता है ना, ये पितृदोष के लक्षण होते हैं। तो जैसे झगड़ा हो रहा है, अपने फैमिली में ही झगड़ा हो जाता है, कमा हम रहे हैं दस रुपये खर्चा बीस रुपये होता है, उसके लिए एक बहुत ही छोटा सा आसान सा उपाय है। आपको एक कलश जल लेना है और एक कलश जल ले जाके महादेव के ऊपर धीरे धीरे आपको चढ़ाना है और कम से कम तीन बार आपको स्वधा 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 का स्मरण करना है, या तो आप स्वधा स्त्रोत पाठ का भी स्मरण कर सकते हैं। उसके बाद तीसरा उपाय जो गुरुजी द्वारा बताया गया है धन प्राप्ति के लिए। धन प्राप्ति के लिए एक छोटा सा उपाय आपको एकादशी के दिन करना है। एक दीपक जलाना है। दीपक ध्यान रखना है आपको कि लंबी बाती का दीपक होना चाहिए और उसमें दो बाती आपको लगाना है। उसके बाद जब आप दीपक जला रहे हैं तो बेलपत्री वृक्ष के नीचे आपको थोड़ा सा शक्कर यानी गुड़ रख देना है और वहाँ पे एक दीपक जला देनी है। महादेव की दया से जो भी आपके घर में परेशानी है धन को लेके या नौकरी को लेके, आने वाले समय में एक से दो ग्यारह यानी एकादशी आप करके देखिएगा, महादेव की दया से जो भी दिक्कत है धीरे धीरे सही हो जाएगी। वीडियो अगर थोड़ी सी भी उपयोगी लगती है तो कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखा कीजिए।